आप सभी को देवउठनी एकादशी की ढेर सारी शुभकामनाएं। तो देखिए बहनों, देव उठानी एकादशी सुबह या दोपहर में किसी भी समय देव बनाकर जो देव उठाने की सामग्री है वो रख देंगे। उसके बाद हम शाम में सूर्यास्त के बाद उठाएंगे देव। और जो हम देव उठाते हैं तभी गीत गाना होता है। कौन सा ये गीत है वो मैं आपको गाकर सुनाऊंगी। उससे पहले हम जलाएंगे दीपक और हमने दिया जो रखा है ये जलाएंगे। इसके बाद सभी जो भी हमारी पूजा में शामिल हो रहे हैं, घर के परिवार के पड़ोस में महिलाएं जो होती हैं, परात को हम बजाएंगे और परात को बजाते हुए गीत गाना होता है। तो गीत कौन सा गाया जाएगा ये गीत मैं आपको गाकर बताऊंगी। गीत सुनते हैं। उठो देव बैठो देव, उठो देव बैठो देव, बैठो देव, देव उठेंगे कार्तिक मास, कार्तिक मास, नई टोकरी नई कपास, नई कपास, जा रे मुँह से कावड़ जा, कावड़ जा, कावड़ जाके डाब कटा, डाब कटा, डाब कटा के बाण बटा, बाण बटा, बाण बटा के खाट बुना, खाट बुना, खाट बुना के दोवण दे, दोवण दे, दोवण दे के दरी बिछा, दरी बिछा, दरी बिछा के लोट लगा, लोट लगा, लोट लगा के मोटो हो, झोटो हो। भूरी गाय कपला गाय, कपला गाय, जाको दूध मापण होए, सापण होए। जितनी अंबर तारियां, जितनी अंबर तारियां, उतनी इस घर की गवाणियाँ, गवाणियाँ। जितने जंगल सीख सलाई, सीख सलाई, उतनी इस घर भोवड़ आई, भोवड़ आई। जितने जंगल ईंट और रोड़े, ईंट और रोड़े, उतने इस घर हाथी घोड़े, हाथी घोड़े। ओले कोले ढरे चपेटा, ढरे चपेटा, ये है सोनी तेरे बेटा, तेरे बेटा। ओले कोले ढरे अनार, ढरे अनार, ये है अंकुश तेरे यार, तेरे यार। ओले कोले ढरे मंजीरा, ढरे मंजीरा, ये है छोरियों थारे बीरा, थारे बीरा। उठो देव बैठो देव, उठो देव बैठो देव। कंवारियों के ब्याह कराओ, ब्याह कराओ, ब्याहियों के गोणे कराओ, गोणे कराओ, गोवणियों के सोने कराओ, रोने कराओ, रोवणियों के सोने कराओ, सोने कराओ। उठो देव बैठो देव, उठो देव बैठो देव, उठो देव बैठो देव, दे, देव उठो। और इस तरह से हम अपने देव उठाएंगे। और जिसका जो भी गोत्र होता है, गोत्र का नाम लेते हुए, जैसे कि हमारा गोत्र है चौहान, तो चौहानों के देव उठे, देव उठो चौहान के, देव उठे चौहान के, जो भी आपका गोत्र होगा वो हम बोलेंगे। सो, इस तरह से हम थाली बजाते हुए अपने देव को जगाते हैं और एकादशी पर इस तरह से देव उठाए जाते हैं। देव देव हमने इस तरह से उठाए और हम परात को एक साइड पर रख देंगे और एक साइड पर रखने के बाद जितनी भी हमारी ये सामग्री है, हमारे जो देवे हैं, ये हमने जो दीपक जलाया था, अब हम ये दीपक लेंगे और दीपक से हम आरती करेंगे। आप आरती जो है ये सात बार भी कर सकते हैं, पांच बार भी कर सकते हैं। और हम अब इसकी अपने देव की, देवताओं की आरती करेंगे। और अब जो जल में हमारा लोटा रख, जल का जो लोटा है, इसमें से थोड़ा सा हाथ में जल लेंगे और सारी जो भी सामग्री इसके ऊपर से वार देंगे हम। और इस तरह से देव उठाते हैं। इस तरह से जो भी हमारी सामग्री हमने चढ़ाई है उसको हम यूज़ कर लेते हैं, यानी कि जो सामग्री चढ़ाई है उसे हम प्रसाद के रूप में बांट देंगे और जो गुरु दक्षिणा चढ़ाई है वो हम लड़कियों को बांट देंगे। सो बहनों, देव उठनी एकादशी के ये गीत आपको कैसा लगा ये मुझे आप कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो को पसंद आई हो अगर तो वीडियो को लाइक कर,
कमेंट कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। राधे राधे, जय श्री कृष्णा।